जातियों में बांट के टकराव करा कर के UTTAR PRADESH खिसक कर विकास के नाम पर बीसवें इक्कीसवें नंबर पर चला गया। उस समय जब रोजगार निकलते थे, जरा सूची उठा के देख लीजिए कि एक विशेष जाति को मिलता था कि किसको मिलता था। योगी जी से गरीब नाराज नहीं है, योगी जी से किसान नाराज नहीं है, योगी जी से मध्यम वर्ग नाराज नहीं है, तो जातियों का नाम लो। भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज की पार्टी, अपराधी होगा तो किसी भी जात समुदाय का हो, उसके ऊपर कुठाराघात होगा।
हमारे साथ मौजूद हैं प्रयागराज से BJP सांसद डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी। दीदी, मायावती का एक ट्वीट आया हुआ है, उन्होंने आज प्रबुद्ध सम्मेलन को संबोधित किया। उन्होंने साथ में कहा है कि जब वो सरकार में आएंगी तो ब्राह्मणों का ख्याल रखा जाएगा, उनकी सुरक्षा का और सम्मान किया जाएगा। इसको कैसे देखती हैं आप?
जातिवाद राजनीति के लोग जनक हैं और जिस तरह से UTTAR PRADESH का इन्होंने नुकसान किया, जातियों में बांट के टकराव करा कर के UTTAR PRADESH खिसक कर विकास के नाम पर बीसवें इक्कीसवें नंबर पर चला गया। और ये जिस जिस राजनीति को लेकर चले, किनको गालियां दे के निकले थे ये लोग, जिस तरह के इन्होंने अपशब्दों का प्रयोग विभिन्न जातियों के लिए, सवर्ण जातियों के लिए किया, जिस तरह से नफरत के बीज बोए, जिस समय जब इनके शासन थे उस समय जब रोजगार निकलते थे, जरा सूची उठा के देख लीजिए कि एक विशेष जाति को मिलता था कि किसको मिलता था। भ्रष्टाचार व्याप्त सरकारें दी इन्होंने, इन्होंने बिल्कुल संवेदनहीन सरकारें दी, लूट खसोट की दी, माफियों को बढ़ाने की, अपराधियों को आगे बढ़ाने की सरकारें बनाई। और परिवर्तन आ गया 2014 से, ना जात ना पात सिर्फ विकास। और 14 में, 17 में, 19 में लगातार विकास के नाम पर जीतते चली गई भारतीय जनता पार्टी। 22 में भी डाउन द साइड जीतेगी, कोई मुकाबला नहीं कर पाएगा। लेकिन अभी भी वो नफरत की बात करना एक ही को क्यों करेंगे? इन जो भी सरकार में आए उसको सबको सर्व सुरक्षा की बात करनी चाहिए, उसको सर्व रोजगार की बात करनी चाहिए। जो भारतीय जनता पार्टी करती है कि अगर, अगर लोक कल्याणकारी कार्य होगा तो जात पात के नक्शों को मिटाकर होगा, अगर किसानों की बात होगी सर्व किसान की होगी, जात की नहीं होगी, विशेष की नहीं होगी। गरीबों की बात होगी, 10% गरीब सवर्णों को आरक्षण किसने दिया, चाहे वो मेडिकल कॉलेजेस में हो, चाहे वो आपके रोजगार में हो, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने दिया। हम तो हर तरह से हर वर्ग को सुरक्षित करते हैं, हर जात को करते हैं। और जो बुद्धिजीवी हैं, बुद्धिजीवी सब समझते हैं। और UTTAR PRADESH मोड़ ले चुका है विकास की ओर, अब इसको कोई रोक नहीं सकता। इनकी जातिवादी राजनीतियाँ, गठजोड़ बनाने वाली गाड़ी कुछ नहीं कर पाएंगी।
दीदी, राष्ट्रीय महासचिव जो बसपा के हैं सतीश मिश्रा, उन्होंने ऐलान किया है कि 2022 में पांचवी बार मुख्यमंत्री बनेंगी मायावती।
अब उनका तो राजनीतिक दल है, वो चाहे पांच ही वोट आए उनके, बोलेंगे तो वो यही भाषा। अब उनके जो सम्मेलन हो रहे हैं उसमें कितने ब्राह्मण जा रहे हैं वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। तो ये, ये जो चुनावी भाषण है या चुनावी क्लेम्स हैं, इनका कोई मीनिंग नहीं होता है। मायावती जी अब रिडंडेंट हो गई हैं पॉलिटिक्स में, 5 साल तो बाहर निकली नहीं, इतना कोरोना आया, इतना बाढ़ आती है, इतने इतने जगह जगह पर विषय उठते हैं जनता के, ये कभी निकलती नहीं बाहर। अब चुनाव आ गया तो इनको बुद्धिजीवी भी दिख रहे हैं, इनको जनता भी दिख रही है, इनको ब्राह्मण भी दिख रहा है, इनको दलित भी दिख। पहले ये तो देख लें कि पिछले पाँच सालों में उन्होंने अपनी ही जात के लोगों के लिए क्या किया। ये सब बकवास है और मुझे लगता है कि ये चुनावी नारों का कोई असर नहीं है।
दीदी, एक अंतिम सवाल, BJP को बहुत देर से राम के बाद परशुराम की याद आई है।
देखिए, किसी को याद आए ना आए, परशुराम, राम, हिंदू धर्म में देवी देवता ये सब हमारे हृदय में वास करते हैं। और परशुराम जी का तो की जयंती तो आज नहीं, सैकड़ों सालों से मनाई जा रही है, तो याद आने की बात नहीं है। जो भी धार्मिक कार्य होता है, जो भी सार्वजनिक कार्य होता है, अपनी धार्मिक आस्थाओं के आधार पर उनको मनाया जाता है, तो इसमें याद आने का
लेकिन लेकिन विपक्ष ये कह रही है कि योगी जी से ब्राह्मण नाराज है।
ये अगर नहीं कहेंगे तो क्या कहें? योगी जी से गरीब नाराज़ नहीं है, योगी जी से किसान नाराज़ नहीं है, योगी जी से मध्यम वर्ग नाराज़ नहीं है, तो जातियों का नाम लो। ये कोई भ्रम फैलाने वाली बातें हैं। भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज की पार्टी है और अगर कोई अपराधी होगा तो किसी भी जात समुदाय का हो, उसके ऊपर कुटाराघात होगा। चार लाख नौकरियां दी गई UTTAR PRADESH में सरकारी, आपने कभी सुना कि उसमें कहीं कोई भेदभाव किया गया हो? ऐसा नहीं है, कोई नाराज नहीं है। सर्व जाति का और सर्व समाज का उदय UTTAR PRADESH में बहुत तेज़ी से हो रहा है, विकास हो रहा है। और आप देखिए, बीमारू से हम आज एक सफल उन्नतशील प्रदेश बन चुके हैं। तीसरे नंबर पर हमारी जीडीपी बैठी है। हमारा जो हमारा जो पर कैपिटा इनकम है, प्रति व्यक्ति आय है, वो कहाँ से कहाँ गई। सत्रह में कहाँ थी, अड़तालीस रुपये, आज सत्तर छिहत्तर रुपये पे बैठी हुई है। तो ऐसा नहीं है। मैं यही कहूँगी कि उन्नति और विकास, यही दो मुद्दे होंगे। योगी जी ने जिस तरह से संभाला UTTAR PRADESH को कोविड के कालों में, चौबीस करोड़ जनता को, जिस तरह से उन्होंने पर्यावरण से लेकर और नीचे गांव में, गांव के विकास तक का ध्यान दिया है, जिस तरह से मोदी जी ने लगातार जन कल्याणकारी योजनाएं दी और योगी जी ने उनको जमीन तक पहुंचाया, इन सब बातों को देखते हुए पूरी जनता BJP के साथ है। फिर से सरकार भारतीय जनता पार्टी की ही बनेगी।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरामैन रोहित के साथ पुष्कल, Bharat Samachar, दिल्ली।